घटने वाली घटना चाहे वो संसद में घटी हो, चाहे किसी भी स्टेट की विधानसभा में घटी हो, समाज से संबंधित, जन से संबंधित, जन सुविधाओं से संबंधित, वर्ग विशेष से संबंधित, तेलुगु, तमिल, कन्नड़, बंगाली, उर्दू। आप अपनी किताब जो पढ़ते हो जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक, पॉलिटी, विज्ञान, रीजनिंग, सोशलॉजी, फिलोसॉफी, पब्लिक एड आदि आदि आदि। आज के बाद किसी भी प्रतियोगी परीक्षा में current GK का कोई भी सवाल, समसामयिक विषय का किसी भी प्रकार का सवाल आपका गलत नहीं होगा। इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए यह क्लास हम और आप तैयार कर रहे हैं। current GK को, समसामयिक विषय को अपन 10 भागों में बांटते हैं। नंबर एक, आइए सामाजिक विषय, आर्थिक विषय, धार्मिक, राजनैतिक, कला, साहित्य, विज्ञान, व्यक्तित्व, खेल और पुरस्कार। 10 भागों में अपन लोगों ने 24 घंटे में विश्व भर में घटने वाली वो सभी घटनाएं जो हमें न्यूज़पेपर के द्वारा, टीवी के द्वारा, समाचार पत्रों के द्वारा, साइट्स के द्वारा प्राप्त होती है, करंट समसामयिक जीके कहलाती है। आरएस प्री में 150 सवालों में से लगभग 20 से 25 सवाल जो आपके होंगे, एक भी गलत नहीं होगा, ये दावा है, क्योंकि ये मैथमेटिक्स है। कैसे तैयार करेंगे तो एक बार अपन वर्गीकरण करते हैं, विभाजन करते हैं। प्रतिदिन विश्व भर में 24 घंटे में घटने वाली घटनाएं, वो कैसी भी घटना हो सकती है, आपदा भी हो सकती है, भूकंप भी हो सकता है, सुनामी भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, एक्सीडेंट भी हो सकता है, कुछ भी घटने वाली घटना ही current GK कहलाती है। तो सबसे पहले अपन सामाजिक घटने वाली घटना है, चाहे वो संसद में घटी हो, चाहे किसी भी स्टेट की विधानसभा में घटी हो, समाज से संबंधित, जन से संबंधित, जन सुविधाओं से संबंधित, वर्ग विशेष से संबंधित, जातियों से संबंधित, कौन सी विश्व भर की समाज की घटने वाली कोई घटना आकस्मिक जो अचानक हमारे सामने आती है।
तो सबसे पहले देखिए कैसे करेंगे। सामाजिक घटनाओं में कोई भी संसद में या किसी विधानसभा में समाज से संबंधित योजनाएं बनती है। क्या बनती है? योजनाएं। अब योजनाएं कैसे भी हो सकती है, पेंशन से संबंधित हो सकती है, विशेष जन कल्याण से हो सकती है, विशेष जन कल्याणकारी, जन कल्याण से संबंधित हो सकती है, से संबंधित। हमें कैसे पता चलेगा? किसी विधानसभा में या किसी भी लोकसभा में, राज्यसभा में, कहीं पर भी, किसी भी स्टेट में संविधान में किसी जाति विशेष से संबंधित सामाजिक उपबंध बनते हैं आए दिन। सामाजिक उपबंध संविधान से संबंधित, रिजर्वेशन से संबंधित, कैसे भी संविधान में संशोधन होते हैं सामाजिक जीवन से संबंधित संविधान संशोधन। हमें पता कहां से चलता है? न्यूज़पेपर में से, या समितियां बनती है समाज से संबंधित, क्या बनती है? समितियां। और लास्ट पॉइंट, कानून बनते हैं समाज से संबंधित आए दिन किसी भी राज्य और किसी भी देश की संसद और विधानसभाओं में। वापस प्रतिदिन योजनाएं बनती है विशेष जन कल्याण से संबंधित, सामाजिक उपबंध, संविधान संशोधन, समितियां, कानून बनते हैं। रीति रिवाज, खान पान, रहन सहन, त्योहार आदि विश्व भर के, विश्व भर के नए जातियों से संबंधित ये सब घटनाएं हमको अखबार में मिलती है। चलिए आर्थिक, धार्मिक लेते हैं, पहले आर्थिक लेते हैं। आर्थिक में क्या है? प्रतिदिन सबसे पहले तो अपन बैंक लेते हैं, और बैंक में क्या है? रिजर्व बैंक या विश्व बैंक, उनमें बैंक दर।
बैंक दर बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, रेपो दर बहुत सारे। मुद्रा संबंधित करंट के सवाल, मुद्रा, बजट, ये नहीं है कि भारत का बजट है, राजस्थान स्टेटों का बस, सब जगह का ही बजट आते आए जाते रहते हैं। व्यापार वाणिज्यिक संगठन, व्यापार वाणिज्यिक संगठन प्रतिदिन कुछ न कुछ होता ही रहता है व्यापार वाणिज्य और राष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय संगठनों में। नीति आयोग, नीति आयोग प्रतिदिन अखबार में कुछ न कुछ आता ही है। जीएसटी घटती है बढ़ती है। नवरत्न कंपनियां, नवरत्न और महारत्न, और आपका अखबार में देखिए मूल्य संबंधी और आपका शेयर, ये एक पूरा न्यूज़पेपर का पृष्ठ इन्हीं बातों का होता है। उद्योग, व्यापार, वाणिज्य विश्व भर में। धार्मिक जीवन से संबंधित आपको ध्यान हो तो अपन को क्या करना है, धार्मिक विवाद अचानक आ जाते हैं, कौन से स्टेट के नहीं विश्व के धार्मिक विवाद। अब वो कैसे भी हो, विशेष मंदिर है, मस्जिद जिनके नाम अपन नहीं जानते, किसी खास अखबार से ही पता चला, चर्च है, गुरुद्वारा है, ये राजस्थान के, राजस्थान के अलावा भारत के जितने भी स्टेट हैं उनके, विश्व के अल्पसंख्यक समुदाय वाले कोई भी घटना अचानक आ जाती है जो हमको पता ही नहीं था पहले से, आज अखबार में आई थी। विशेष समुदाय, विश्व में ऐसे ऐसे विशेष समुदाय धर्म संबंधी जिनको हम जानते नहीं है, अखबार से ही पता चलता है। विशेष समुदाय, उनकी नीतियां, उनका सिस्टम, विशेष उत्सव, धार्मिक उत्सव किताबों में नहीं मिलते, अचानक अखबारों में ही सामने आते हैं वो।
उत्सव। सामाजिक अलग हो गए, आर्थिक अलग हो गए और धार्मिक अलग हो गए। अब आते हैं अपन राजनीतिक। अब अंतरराष्ट्रीय राजनीतिक में सबसे पहले अंतरराष्ट्रीय घटनाएं। अचानक किसी संसद में विधेयक आया, किसी भी स्टेट की विधानसभा का विधेयक आया, राज्य से संबंधित जिले बने, सीमाएं परिवर्तित हुई, राजनीतिक विशेष बात। यहां व्यक्तित्व है तो यहां नियुक्तियां और पद अलग लेंगे, लेकिन राजनीतिक सबसे पहले घटनाएं, वैश्विक घटनाएं, विश्व स्तर की घटनाएं, यूएनओ की घटनाएं, राष्ट्र संघ की घटनाएं बहुत आती है डेली की डेली। देशों में देश की सीमा अचानक सामने आ जाती है कभी-कभी विवादास्पद। विश्व भर में जितनी भी संसद है वहां संविधान संशोधन होते हैं, चाहे वो अमेरिका है, जापान है, चीन है, इजराइल है, कहीं भी इंग्लैंड है। राजनीतिक संगठन, जैसे आपको ध्यान है हमारे जितने भी राजनीतिक संगठन के अलावा राजनीतिक दल, जो राष्ट्रीय दल है, अंतरराष्ट्रीय दल है, सॉरी राज, राज्य और राष्ट्रीय है, डेली की डेली कुछ न कुछ होता ही है। अब राजनीतिक नियुक्तियां बहुत सारी समितियां बनती रहती है, किसमें क्या है किसमें क्या है। विधानसभा, संसद, संसद अलग हो गई और आपकी विधानसभाएं अलग हो गई और विधान परिषद अलग हो गई। ये सब डेली कुछ न कुछ अखबार में परिवर्तन आ ही जाता है। अब आते हैं अपन कला से संबंधित। अब कला में तो आप देखिए जितने भी रचनात्मक गतिविधियां हैं पूरी कला में ही आई आती है। अब कला में अपन क्या लेंगे, देखो कला में तो अपन सबसे पहले कलाकार को ही लेते हैं। कलाकार जिनको अपन जानते नहीं और अचानक पता चला कि इसे पद्मश्री मिला, इसे पद्म विभूषण मिला, किसी को क्या मिला। अब ये क्या है? नृत्य, संगीत, वाद्य यंत्र, वाद्य यंत्र। अब कला में स्थापत्य कला और है, इसमें क्या होता है, विश्व धरोहर सूची, विश्व धरोहर सूची के स्थान जो प्राचीन भी है, मध्यकालीन भी है, बहुत सारे। अब इसमें कलाकार, नृत्य, संगीत, वाद्य यंत्र और फिर फिल्म संबंधी विवादास्पद बात आती है कभी-कभी, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, कलाकार, बहुत सारी चीजें। गायक, गायकी बहुत प्रकार की होती है, अखबारों से ही पता चलता है अपन को। अब अपना जो साहित्य वाला पार्ट है, इस साहित्य में तो पुस्तक आती है मित्रों, लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक साहित्य का तो। अब ये साहित्य में तेलुगु, तमिल, कन्नड़, बंगाली, उर्दू, पंजाबी, राजस्थान, राजस्थानी, असमी, बहुत सारी, मतलब इतनी पुस्तक संस्कृत और फिर अंग्रेजी, इतनी किताब है, इतनी किताब छपती है विश्व स्तर पे। कोई किताब विवादास्पद होती है, कोई किताब कैसी होती है। साहित्य का कोई न कोई सवाल हमारी परीक्षा में आता है, बताओ आता है ना। अब विज्ञान, ये तो आज का ही आपका मंगलयान वाला विषय है विज्ञान का। तो विज्ञान संबंधी क्या आएगा? सबसे पहले आविष्कार, डेली की डेली आविष्कार होते हैं प्रतिदिन। वैज्ञानिक खोज, प्रतिदिन हर घंटे कुछ न कुछ होता ही रहता है। अब मंगलयान, चंद्रयान, नासा, इसरो और फिर हमारे उपग्रह छोड़ते हैं, जीएसएलवी, पीएसएलवी, जीएसएलवी, पीएसएलवी, बहुत सारे डेली की डेली। और फिर प्राचीन कोई भी घटना विज्ञान की जब घटती है, कोई खोज, महत्वपूर्ण बात विज्ञान की, वैज्ञानिक ले लो, बहुत प्रसिद्ध वैज्ञानिक, कैसे पता चला? न्यूज़पेपर के द्वारा ही पता चला अपन को। तो आविष्कार डेली होता है, वैज्ञानिक खोज होती है, मंगलयान, चंद्रयान, नासा, इसरो, अंतरा अंतरिक्ष में जितने भी है उपग्रह, पीएसएलवी, जीएसएलवी और वैज्ञानिक विज्ञान संबंधी घटना न्यूज़पेपर में आती है। अब आते हैं अपन व्यक्तित्व पर। अब व्यक्तित्व में जैसे ही अपन आते हैं तो सबसे पहले तो आ गया पद। कौन से पद? विश्व के प्रमुख पद, विश्व के प्रमुख पद, प्रमुख पद। अब चाहे वो विश्व बैंक के हो, यूएनए के हो, कोई भी अंतरराष्ट्रीय खेल के हो, वहां हो गया आपकी नियुक्तियां। अब ये नियुक्तियां तो आप किसी भी स्तर पर ले सकते हो, आयोग भी हो सकता है व्यक्तित्व में, तो कोई भी आयोग की नियुक्ति बहुत महत्वपूर्ण बात है ये तो। अब जितने भी पद हैं इनमें सब आ गए, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सब। अब खास बात, कभी कभार निधन भी हो जाता है, मृत्यु बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति की। व्यक्तित्व के जितने बड़े कोई गुण हैं वो निकल के आ जाते हैं। अचानक कोई व्यक्ति छुपा होता है वो बाहर आ जाता है, उसके गुण आ गए और फिर विश्व को पता चला। बहुत सारे अचानक कोई बड़ा व्यक्तित्व बाहर आ गया, किसी भी प्रकार का, आतंकवादी भी हो सकता है, अच्छा आदमी भी हो सकता है। व्यक्तित्व के गुणों में बहुत कुछ आ गया मित्रों, पर्सनैलिटी वाली बात आ गई।
अब आते हैं अपन खेलों में। अब खेल जो विश्व के स्तर के खेल हैं, इन खेलों में आप सबसे पहले जैसे देखो ओलंपिक, ओलंपिक, चलिए फिर देखो राष्ट्रमंडल, फिर देखो एशियाड, फिर देखो यूरोपियन लीग, यूरोपियन लीग, फिर देखो टेनिस, बहुत प्रसिद्ध है, चार भागों में बांटा हुआ है, French, Wimbledon, American, Australian league, tennis, badminton और आपका क्रिकेट और फुटबॉल और बहुत सारे खेल, रग्बी, बहुत सारे, बहुत ही सारे। आए दिन एक खेल प्रश्न आपका दो पूरा की पूरा भरा हुआ होता है। अब आरएस मेंस में देखो ओलंपिक, राष्ट्रमंडल, एशियाड, इनमें से कोई न कोई एक बड़ा सवाल आता है, एक बड़ा सवाल आ जाता है, हमेशा ही आता है 20 नंबर का, हमारे टाइम पे भी आता है, आपके टाइम पे भी आता है। अब आपका रहा पुरस्कार, तो विश्व भर के पुरस्कार में आप ले लो नोबेल, यहीं से ले लो आप तो, ज्ञानपीठ, ये मैं केवल उदाहरण दे रहा हूं, बहुत सारे पुरस्कार हैं। गांधी शांति पुरस्कार विश्व स्तर के, इंदिरा पुरस्कार, अब पद्म पुरस्कार, पद्म, इसमें बहुत सारे आ गए, वीरता संबंधी, वीरता संबंधी पुरस्कार, खेल संबंधी पुरस्कार, खेल संबंधी, साहित्य संबंधी, लेखन संबंधी, लेखन संबंधी और अच्छे कार्य, कार्य संबंधी, बहुत सारे अच्छे कार्य संबंधी। अब माय डियर फ्रेंड्स, आप देखिए विश्व भर में घटने वाली 24 घंटे में घटित घटनाएं current GK कहलाती है। ये जो बोर्ड आपको दिख रहा है आपका, इसमें अपन ने 10 भागों में बांट लिया। कितने भाग बांटे थे? 10 भाग। एक सामाजिक, दो आर्थिक, तीन धार्मिक, चार राजनैतिक, पांच कला, छह साहित्य, सात विज्ञान, आठ पर्सनालिटी व्यक्तित्व, नौ खेल स्पोर्ट्स और दस आपके पुरस्कार अवार्ड। ये जितने भी घटनाएं हैं 24 घंटे में घटती है 365 दिन तक। अब सवाल आता है कि हमें करना कैसे है। आप अपनी किताब जो पढ़ते हो जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक, पॉलिटी, विज्ञान, रीजनिंग, सोशलॉजी, फिलोसॉफी, पब्लिक एड आदि आदि आदि, इन सब का एक निश्चित सिलेबस होता है। होता है ना? हाँ करो, यस करो, होता है। अब बहुत सारे विद्यार्थियों को यही पता नहीं होता कि करंट जिसे हम समसामयिक कहते हैं इसका सिलेबस क्या है। ये सिलेबस आप बोर्ड में जो देख रहे हो ये है सिलेबस। अब ये सिलेबस जो आपके पास है, आपने क्या किया, अनेक रजिस्टर बना लिए। क्यों? क्योंकि यदि उदाहरण अपन लेवें राजस्थान आरएस पेरी का, तो आप हिस्ट्री और ज्योग्राफी इकोनॉमिक्स तीनों को मिलाते हो, इतना करंट के सवाल आ जाते हैं 25। और वहां आप तीनों को जब पढ़ते हो तो देखो ancient India, medieval India, modern India, India की ज्योग्राफी, वर्ल्ड की geography, India economy, world economics, तीनों को मिलाने पर जितने सवाल आते हैं इतने करंट के आ जाते हैं। लेकिन उनके जितने रजिस्टर नोट्स आप बनाते हो या कहीं भी ट्यूशन करते हो, कोचिंग में पढ़ते हो, वहां नोट्स बनते, इनके नोट्स आप बनाते ही नहीं है हमारे विद्यार्थी। आपको ये पूरे के पूरे मैथमेटिक्स, एक भी सवाल गलत नहीं होता, होता ही नहीं है सवाल, कभी गलत ही नहीं होता करंट का सवाल। आज के बाद एक रजिस्टर बनाएंगे। ये 10 रजिस्टर जब बना लिए और अखबार में कहीं भी न्यूज़ पेपर में कोई भी चीज आपसे संबंधित 10 रजिस्टरों से उसको लिख दिया, नोट्स बना दिया। मार्केट में मिलने वाली जो मैगजीन है, कोचिंग्स में निकलने वाली जो मैगजीन है, जिंदगी में भूल जाओगे। ये 10 रजिस्टर टेबल पर रख दो। न्यूज़पेपर चाहे पत्रिका हो, भास्कर हो, राजस्थान एग्जाम के लिए बहुत है। कोई भी घटना जो भी घटती है, सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक, राजनीतिक, कला, विज्ञान, साहित्य, खेल, पुरस्कार, व्यक्तित्व, 10 रजिस्टर आज आपको बनाने हैं, अच्छे वाले और सुंदर, क्योंकि मेंस के भी हैं इसमें, ऑब्जेक्टिव भी हैं, सब्जेक्टिव भी हैं और इंटरव्यू में भी काम आते हैं। तो आप इन 10 रजिस्टरों को 10 भागों में जो आप देख रहे हो, ये 10 रजिस्टर जब आपने बना दिए तो भाई साहब आपका एक भी सवाल गलत नहीं हो रहा। आपका सबसे बड़ा फार्मूला है, यही टॉपर्स की कहानी है। 10 रजिस्टर बनाओगे, न्यूज़पेपर पढ़ोगे, न्यूज़पेपर में घटने वाली हर घटना को लिखोगे, टाइम कितना ही लगो। कभी कभार कहते हैं सर कितना टाइम लगता है अखबार पढ़ने में, अरे मूर्ख नादान, वहां तुझे रीजनिंग में, विज्ञान में, हिस्ट्री में, ज्योग्राफी में, पॉलिटी इतना समय दे रहा है और पता ही नहीं है तुझे सवाल कहां से आएंगे, लेकिन यहां जो सवाल लिख रहा है रजिस्टर से बाहर है ही नहीं है, कोई सवाल ही आपके रजिस्टर से बाहर नहीं है। तो आज के बाद 10 रजिस्टर तैयार हैं, पक्के 10 रजिस्टर बना लीजिए। कोई भी सवाल करंट का समसामयिक विषय का गलत नहीं होगा। टॉप रैंक लाने का यही सबसे बड़ा फार्मूला है। बने रहिए। 2023 RAS टॉप रैंक किसकी होगी सीरीज में, अब आप आगे से आगे जुड़ते जाइए, एक एक चीज मैं आपको समझाता जाऊंगा। प्रतिदिन आपके पास शानदार वीडियो आ रहे हैं, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आप करते नहीं हो यार, ज्यादा से ज्यादा जुड़ो। बहुत जल्दी लाइव क्लासों में आने वाला हूं, आपके साथ डिस्कस करूंगा, वार्तालाप करूंगा, मन की बात कहूंगा, आपके दिल की बात लूंगा। तैयार तो बने रहिए अगले वीडियो के लिए। शानदार रैंक कौन लाएगा। Thank you very much.